Hello everyone, welcome to Lakshya Airforce. First question है, एक एलसीआर सर्किट में रेजोनेंस की स्थिति में, अनुनाद की स्थिति में कौन सा ऑप्शन सही होगा? फर्स्ट ऑप्शन है करंट और वोल्टेज इक्वल फेज में होंगे, सेकंड ऑप्शन है इंपीडेंस मैक्सिमम होगा, थर्ड ऑप्शन है करंट मिनिमम होगा, या फोर्थ ऑप्शन करंट लीड करेगा पाई बाई टू से, यानी कि धारा जो है वो वोल्टेज से पाई बाई टू अग्रगामी होता है। तो देखो, बहुत पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, इनके से यहाँ से तीन क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। पहले आप तीन फैक्ट लिख लो, उसके बाद थोड़ा मैथमेटिकली समझाऊंगा कि वो कैसे आए। फिलहाल आप अपनी नोटबुक में तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट लिख लो। अगर बात अनुनाद की करी जाएगी, रेजोनेंस की स्थिति में बात हो, तो करंट और वोल्टेज जो होंगे वो इक्वल फेज में होंगे। ये तीनों ही क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। और अगर कहा जाए शुद्ध धारतीय परिपथ है, प्योर कैपेसिटिव है, तो करंट लीड करेगा वोल्टेज को पाई बाई टू से। दूसरा फैक्ट, अगर शुद्ध धारतीय परिपथ है तो धारा जो, जो फेज डिफरेंस हो पाई बाई टू होगा, लेकिन करंट यहाँ पे लीड करेगा। तीसरा फैक्ट आप ये लिखो, अगर प्योर इंडक्टिव है, प्योर इंडक्टिव शुद्ध प्रेरकीय परिपथ है, तो वोल्टेज जो है वो अग्रगामी होगा पाई बाई टू से, यानी कि यहाँ पे वोल्टेज लीड करेगा करंट को। I hope आपने तीनों फैक्ट लिख लिए होंगे। अगर रेजोनेंस की सिचुएशन है तो इक्वल फेज होगा, फेज डिफरेंस जीरो होगा। अगर प्योर कैपेसिटिव है तो करंट लीड करेगा और प्योर इंडक्टिव है तो वोल्टेज लीड करेगा पाई बाई टू से। तीन फैक्ट लिखने के बाद अब मैं आपको थोड़ा बताऊं दो तीन बातें और। सबसे पहले रेजोनेंस की सिचुएशन है, इससे क्वेश्चन बहुत आते हैं भर भर के Airforce और नेवी में। इसमें इंपीडेंस मिनिमम होता है, ये फैक्ट भी आप लिखो, इंपीडेंस मिनिमम होता है इसलिए ये गलत हो गया, और करंट मैक्सिमम होता है इसलिए ये फैक्ट गलत हो गया। लेकिन जो सही फैक्ट है वो आप अपनी नोटबुक में लिखो कि रेजोनेंस में इंपीडेंस मैक्सिमम होता है, मिनिमम होता है और करंट जो है वो मैक्सिमम होता है। अब मैं बताऊँ आपको कैसे। देखो, आपका इंपीडेंस का फॉर्मूला क्या होता है, under root R square plus X L minus X C का होल ऑफ स्क्वायर। अब रेजोनेंस में क्या होता है कि जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है वो कैपेसिटिव रिएक्टेंस के इक्वल होता है। अगर ये इक्वल हैं दोनों तो कट जाएंगे, यानी कि इंपीडेंस जो है वो किसके इक्वल आ जाएगा, आर के इक्वल आएगा, यानी कि वो प्योर रेजिस्टिव हो जाएगा, और प्योर रेजिस्टिव है तो इक्वल फेज में हो जाएंगे। ठीक है, ये मैंने पिछले वीडियो में भी बहुत अच्छे से बताया था। अब देखो मैं क्या बताना चाह रहा था कि प्रतिबाधा जो इंपीडेंस है वो मिनिमम क्यों होती, अधिकतम क्यों नहीं होती है, क्योंकि इंपीडेंस में यहाँ फॉर्मूले में आप देख रहे हो कुछ जुड़ना चाहिए था, लेकिन रेजोनेंस की वजह से ये पूरा कट गया, दोनों इक्वल हो गए, कट गए, यानी कि कुछ नहीं जुड़ा, यानी कि ये मिनिमम की कंडीशन आ गई। और ये भी याद रखना कि जो पावर फैक्टर होता है, पावर फैक्टर जो है वो कितना होता है, जीरो से वन होता है। आपका जो उसकी रेंज होती है मिनिमम जीरो हो सकता है, मैक्सिमम वन हो सकता है। तो जीरो कब होता है, जब प्योर जो है वो कैपेस इंडक्टिव हो, अगर परिपथ शुद्ध प्रेरकी हो तब पावर फैक्टर मिनिमम होता है, और पावर फैक्टर वन कब होता है, जब प्योर रेजिस्टिव हो। ठीक है, ये दो पॉइंट भी आप याद रखना कि पावर फैक्टर मिनिमम कब होता है, मैक्सिमम कब होता है, उसकी रेंज क्या होती है, और पावर फैक्टर जो होता है वो डायमेंशन लेस होता है, ये बात भी याद रखना, विमाहीन होता है, पावर फैक्टर की कोई डायमेंशन नहीं होती है। सिमिलरली आपका जो क्वालिटी फैक्टर होता है वो भी डायमेंशन लेस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following process internal energy of the system remain constant. Most important question है, पहला ऑप्शन लिखा है एडियाबैटिक, दूसरा ऑप्शन लिखा है आइसोथर्मल, आइसोबारिक या ऑल ऑफ the above. तो देखो इसमें राइट आंसर हो जाएगा समतापी। आइसोथर्मल प्रोसेस में इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट रहती है, आइसोथर्मल, ठीक है। अब देखो एडियाबैटिक से भी बहुत तरह के क्वेश्चन बनते हैं रुद्धोष में, इससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें टायर का फटना, ये बहुत क्विकली होता है प्रोसेस, टायर का फटना पूछा जाएगा, या किसी गैसियस मीडियम में जो साउंड का ट्रेवल करना कहा जाएगा किसका एग्जाम्पल है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मैं हर वीडियो में कोशिश करता हूँ जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है उनसे कुछ ना कुछ इंक्लूड करने की। और कहा जाएगा कि इंटरनल एनर्जी डिक्रीज किस में होती है, तो एडियाबैटिक में। इंक्रीज किसमें होती है, अगर एक ऑप्शन होता है सम आयतनिक आइसोकोरिक, तो उसमें इंक्रीज हो जाती है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो पूछा जाता है कांस्टेंट का पूछा जाता है केस जो हो जाता है आइसोथर्मल समतापी, ठीक है। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि आप ये जो, जो आपका थर्मोडायनामिक है उसके तीनों प्रिंसिपल बहुत अच्छे से पढ़ लेना। शून्यवां नियम, ठीक है, जो जीरोथ लॉ, फर्स्ट नियम जिससे आपका जो इंटर पूछा जाएगा आंतरिक ऊर्जा की अवधारणा किस नियम से मिली, पहला ऑप्शन होगा शून्यवां नियम, प्रथम नियम, द्वितीय नियम, या इनमें से कोई नहीं। तो शून्य प्रथम नियम जो था उससे हमें आंतरिक ऊर्जा का जो कॉन्सेप्ट है वो मिला था, ठीक है, आंतरिक ऊर्जा का। और आपका जो कार्नो इंजन वाला, कार्नो इंजन का जो है वो कॉन्सेप्ट कहाँ से आया, वो सेकंड से आया। शून्यवां नियम क्या कहता है, कौन किसके कंजर्वेशन पे कार्य करता है, किसके संरक्षण पे कार्य करता है, तो आप भी थोड़ा एफर्ट लगाओ, ठीक है, और मेहनत करो। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बता दूं, कल हमने अपना telegram चैनल बनाया था जिसमें क्या कहते हैं एक हज़ार जो है लोग जुड़ चुके हैं। तो आप लोग अगर यहाँ पे एसोसिएट नहीं हुए हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, वहाँ पर जुड़ जाना, ठीक है। एक हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके हैं, ये थंबनेल होगा। यहाँ पे स्टार्टिंग से मैंने ऐसे कुछ लिखा था, फिर मैंने कल कुछ क्वेश्चन कराए थे, वहाँ पे क्वेश्चन कराने का फॉर्मेट क्या था, क्विज कराता था, ऐसे क्वेश्चन, उसके साथ में उसका जो एक्सप्लेनेशन होता था वो लास्ट पीछे उसके दे देता था। तो मैंने कल ही इतने क्वेश्चन कराए थे, जैसे प्योर रोलिंग में फ्रिक्शन द्वारा वर्क डन क्या होता है, जीरो होता है। तो यहाँ से आप कंपटीशन भी देख सकते हो कि तैंतीस परसेंट अगर एक हज़ार बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है तो तैंतीस परसेंट यानी कि तीन सौ तीस बच्चों ने जो है वो गलत बताए हैं आंसर, ठीक है। और देखो निगेटिव बताया, कुछ दो सौ सत्तर बच्चों ने पॉजिटिव बताया, तो आप देख सकते हो कंपटीशन ज़्यादा नहीं है। बच्चे यार पता नहीं क्या है, मुझे समझ में नहीं आता। एक सोलेनॉइड का क्वेश्चन कराया था जिसमें भी छब्बीस साठ परसेंट लोगों ने सही किया और चालीस परसेंट यानी कि चार सौ बच्चों ने गलत किया है इसको भी। फिर लास्ट में मैंने उसका एक्सप्लेनेशन भी दे दिया है, तो आप देख सकते हो। जैसे ये क्वेश्चन पूछा था जिसमें हमने एच टू और ओ टी के ओ टू के ध्वनि के वेगों का जो रेशियो पूछा था, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे बाइलिंगुअल क्वेश्चन कराता हूँ और यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी दे देता हूँ। तो दिन में आठ से दस क्वेश्चन मैं रेगुलर यहाँ पे भी कराऊंगा, तो आप लोग जोड़ सकते हो। जैसे ये क्वेश्चन, ये, ये सब सारे क्वेश्चन मैंने कल ही कराए थे। जैसे इन इलास्टिक कोलिजन है तो उसमें क्या कंजर्व रहता है, नीचे उसकी एक्सप्लेनेशन। जैसे किसी क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन मैं नीचे नहीं दिया हूँ तो यहाँ पे एक ये आपको ऐसा बल्ब की तरह ऐसा दिखता है, तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे जो और इन्फॉर्मेशन होगी वो भी मैं देने की कोशिश करूँगा, ठीक है। और नहीं तो मैं स्क्रीनशॉट आपका जैसे, जैसे ये क्वेश्चन था तो इसे नीचे दे दिया कि क्या है। तो इसमें बताने का मेरा मतलब ये है कि आप यहाँ पे जुड़ जाओ, हंड्रेड परसेंट आपको इन्हेंस होगा आपके कॉन्सेप्ट, यहाँ से भी कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलेगा। रोज़ मैं दस से पंद्रह बीस क्वेश्चन यहाँ पे और विद एक्सप्लेनेशन डालने की कोशिश करूँगा, और जो भी पी डी एफ्स होंगी आप लोगों को जो रिक्वायर्ड है चीज़ें वो भी आप बताओ हमें कमेंट सेक्शन में, तो हम यहाँ पे आपको वो प्रोवाइड कर दिया करेंगे। तो आप इसको ज्वाइन कर लो। कल एक था, आज वन के हो गया है। बहुत अच्छा लगा गाइज मुझे कि आप लोग इतना अप्रिशिएट कर रहे हो, मतलब यही जो है मुझे मोटिवेशन देता है काम करने के लिए, जो आप लोगों का प्यार जो मिल रहा है। मेरा एक बार सभी से, सबको दिल से एक बार फिर से शुक्रिया, आप सभी को बहुत बहुत आभार इतना प्यार देने के लिए। बस इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहना। टेम्परेचर में इंक्रीज़ किया जाएगा तो गैसेस का जो कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी होगा, श्यानता गुणांक होगा, उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा। देखो मैं आपको एक बात बताऊं, आप चाहे Airforce के ऑफिशियल वेबसाइट से मॉडल पेपर देखेंगे, चाहे पिछले कुछ सालों का ट्रेंड देखेंगे, ट्रेंड क्या है कि आपका जैसे 25 क्वेश्चंस Physics में आने हैं तो 12 टू 15 क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनमें आपको पेन और पेपर भी नहीं उठाना पड़ेगा, अगर आप पिछले दो सालों का ट्रेंड अच्छे से देख लेते हो और उन पर वर्क कर लेते हो। जैसे Physics में कुछ स्टैटिक चीज़ें हैं, कुछ ऐसा हो नहीं सकता कि Airforce और नेवी का क्वेश्चन पेपर में सरफेस टेंशन, विस्कोसिटी, किरचॉफ और क्या कहते हैं ये लेंज, ये सारे शब्द आपको देखने को ना मिले। तो इन चीज़ों पे तो कमांड होना बहुत ज़रूरी है। आप हाई लेवल पढ़ने के नहीं, हाई लेवल भी पढ़ो, वहाँ से आप मेरिट में आओगे, मॉडरेट भी पढ़ो, लेकिन ये चीज़ें जो हैं इनको आप इग्नोर बिल्कुल भी मत करना। मैं आपको एक रिमाइंडर की तरह, ये क्वेश्चन आते तो सबको हैं, लेकिन इसके साथ में जो बातें आपको बताने जा रहा हूँ, पहले तो आप ये याद रखो कि अगर गैसेस की बात करी जाएगी तो टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो इंक्रीज़ होगा, और अगर बात यहाँ पे लिक्विड्स की करता, द्रवों की करता तो डिक्रीज़ होता। दो फैक्ट। इसी तरह से सरफेस टेंशन के बहुत सारे नियम बन सकते हैं, टेम्परेचर का इफेक्ट, इम्प्योरिटीज़ मिलाने का इफेक्ट, या सरफेस टेंशन की डायमेंशनल फार्मूला, या इसका जो श्यानता गुणांक होता है इसका डायमेंशनल फार्मूला। दो बातें और आप यहाँ लिखना, स्टोक्स ने नियम दिया था, श्यान बल जो था वो था six pi eta R V के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यानी कि यहाँ से रेडियस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और जो यहाँ पे सीमांत वेग होता है वो होता है स्क्वायर के, रेडियस के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। इन दोनों में डिफरेंस आपको पता हो कि श्यान बल जो है वो आपका रेडियस के स्क्वायर नहीं है इस पर, लेकिन सीमांत वेग पे स्क्वायर है। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि दो गोलियां हैं, उनकी त्रिज्याएं एक दो हैं, तो आपका सीमांत वेगों का अनुपात एक चार हो जाएगा और श्यान बलों का अनुपात एक दो ही रहेगा। पहली चीज़। दूसरी चीज़, इस क्वेश्चन को लेने का पर्पज़ ये है कि जैसे कुछ ये टर्म्स होते हैं जो आप बार बार हर मॉडल पेपर में देख रहे हो, हर वेबसाइट पे देख रहे हो, तो उन पर कमांड करो। जैसे किरचॉफ के नियम, कौन सा नियम, प्रथम नियम धारा आवेश संरक्षण पे कार्य करता है, दूसरा ऊर्जा पे कार्य करता है, लेंज का नियम ऊर्जा, बर्नौली प्रमेय। तो ये चीज़ें स्टैटिक चीज़ें आप क्या है कि इनको भी पढ़ते रहा करो। हाँ आगे बढ़ो, लेकिन साथ में पीछे का भूलते मत चलो, रिवाइज करते रहो। एक बार फिर से कहता हूँ, नई वाली प्लेलिस्ट जो है उसका रोज़ एक वीडियो आप सुबह एक वीडियो शाम देखते रहो, ठीक है। दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के वीडियोज़ होते हैं, लेकिन आपको पता नहीं है अभी, बाद में आपको रियलाइज़ होगा कि अगर ऐसा आप करते हो तो आपका जो, आपकी जो पकड़ है कॉन्सेप्ट पे, आपका जो जितने भी फैक्ट हैं जो पूछे जाते हैं, मल्टीपल टाइम्स रिपीट हो चुके हैं, उन पे आपकी कमांड बहुत अच्छी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is correct. अब देखो मेरा माइक थोड़ा डिस्टर्ब है, माइक माइक सही से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, इसलिए विदाउट माइक कर रहा हूँ, तो थोड़ा कोऑपरेट कर लेना अगर वॉइस कम आ रही है। वैसे मैं कोशिश करूँगा कि सही से आए।
अब यहाँ पे लिखा है लाइट ईयर, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट और पार्सेक, तो ये सारे ही डिस्टेंस के होते हैं। अब देखो इनको क्या है, जैसे अगर बात करें खगोलीय इकाई एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, जो सन से अर्थ के बीच की डिस्टेंस होती है एवरेज डिस्टेंस, उसको हम एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं। और जो लाइट ईयर होता है वो कोई मान लो पार्टिकल, मान लो फोटोन है और एक साल में जो भी ट्रैवल डिस्टेंस करेगा उस डिस्टेंस को लाइट ईयर कहते हैं। डेटा आपको जो याद रखने हैं दो, वो ये याद रखने हैं। अगर बात करें लाइट ईयर की डिस्टेंस की, लाइट ईयर में कितना मीटर होता है, तो एक लाइट एक वर्ष द्वारा चली गई दूरी ही तो होगी, तो उसका दूरी बराबर होता है चाल गुणा समय। चाल कितना है, तीन गुणा दस की घात आठ होता है लाइट का स्पीड, इंटू टाइम तीन सौ पैंसठ दिन। लेकिन एक दिन में एक साल, एक साल में इतने दिन होते हैं और एक दिन में कितने, चौबीस घंटे होते हैं, और एक घंटे में साठ मिनट होते हैं और एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं। तो इस जब पूरे को आप कैलकुलेट करोगे तो फाइनली जो निकल के आएगा वो आप याद रखना nine point four six into ten to the power fifteen metre. ये क्या है, एक लाइट ईयर में। अब, अब बात करूँ एक और चीज़ आप लिख लेना नोटबुक में बॉक्स बना के कि एक पारसेक बराबर जो होता है वो three point two six light year होते हैं। अब आप देख सकते हो कि पारसेक कितना बड़ा है कि जिसमें तीन लाइट ईयर मिलाओगे तब एक पारसेक बनेगा। तो पारसेक सबसे बड़ा लार्जेस्ट होता है जो पारसेक होता है, ठीक है। और सबसे छोटा क्या है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। अभी क्वेश्चन है work done to bring one K G of mass from surface to infinite. अच्छा क्वेश्चन है कि अगर अर्थ का मास एम है और रेडियस are है तो सरफेस से अनंत तक कोई एक किलोग्राम का द्रव्यमान है उसको लाने में, अनंत तक ले जाने में कितना वर्क डन करना पड़ेगा। तो देखो किसी भी कंजर्वेटिव फोर्स द्वारा जो उसका पोटेंशियल एनर्जी में जो जो आपका चेंज होगा वही वर्क डन होगा। Change in potential energy is work done, ये अपने दिमाग में फीड रखो। अब पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, माइनस का जी एम एम बटे आर, ठीक है, जी एम एम बटे आर. अब बात करें अगर हम अगर इनफाइनाइट की बात करें तो वहाँ पे आर कितना हो जाएगा, अनंत हो जाएगा, और अगर नीचे अनंत है तो वो जो है यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। कहाँ पे, इनफाइनाइट पे। तो चेंज इन पोटेंशियल क्या होगा, जो डेल्टा यू होगा, U final minus U initial. Final है जीरो क्योंकि अनंत पे ले गए तो वहाँ पे आर अनंत हो गया तो वो जीरो हो गई पोटेंशियल। तो जीरो माइनस इनिशियल, इनिशियल कितना है, माइनस का जी एम एम बटे आर, ठीक है। तो माइनस से माइनस ये प्लस बन गया, और जी एम एम मास कितना है, वन किलोग्राम, तो यहाँ पे वन किलोग्राम रखेंगे तो वो भी खत्म, तो जी एम बटे आर आ गया। जी एम बटे आर कहाँ पे दिख रहा है, बी ऑप्शन में दिख रहा है।